मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन गारेक्टर रस्टी अपने क्लासरूम में दिखाया जाता है उसी के पास उसकी क्रश जिसका नाम था केट वो बेंच पर सो रही थी उसके नाग से खुन बहे रहा था रस्टी को केट का इस तरीके से खुन बहेना यह अच्छा नहीं ल प्रेजेंट से ज़्यादा आगे क्या होगा इसके वारे में बहुत सोचा करती थी बदिए अब इस मूओंन पर मैं फोकस कर रही हूं जिंदगी हमें सिर्फ एकई बार मिलती है तुन नहीं तो सौझेस का बूढ़ार लड़के पूच रही थी पर लड़का अपने नशे में था उसने सैम कि किसी भी बात पर नहीं किया था सैंसे को लड़का भी उसके साथ चलने के लिए फिर रेडियो जाता है सैम उसके घर पर चली कि टेबल पर एक बुक पड़ा था उसको लेकर बात करने लगते बातों बातों में दोनों इंटिमेट होने लगते यह सिन वही पर खतम हो जाता है नेक्सिन में विल्लियम को देखते जो रस्टी के फादर थे वो उस घर में जो रह रही थी यह उनकी डिवॉस्ट वाइफ थी उनके एक्स वाइफ का नाम था एरिका एरिका अपने नए हजबन के साथ रह रही थी वो दोनों आज जगडा कर रहे थे विल्लियम उन दोनों की बातों को बहुत ही गोल से सुन रहा था उसे लग रहा था कि दोनों का जगडा है बहुत ही अच्छा ड्रामा है वह भी एक राइटर है तो बहुत ही डीप इसे अनलाइस करता है उसे लग रहा था कि जब वह अपने एक्स वाइफ के साथ था तो उसके घर में भी वही चलता था बस अब में गैरेक्टर को चेंज कर दिया गया है विल् करनिंगे टाइम पर हम विल्लेएम के घर में में रस्टी को देखते हैं आप रख़ती की सिस्टर सैम घर पर आ गई है दोनों खुशी से सहाम का विलकम करते हैं एकलन पर सब लोग खाना करने के लिए uni कि रख रही थी जिस गीपर से से अपनी स्बाइनक्र क davon क्राव तो उन्हें गुड नियूस देती है कि उसकी बुक अब पब्लीश होने वाली है सब लोग इस बात से बहुत खुश हो गए विल्यम में बहुत बड़े व्राइटर थे और उन्हें अपनी बैटी पर नास था उससे बुछते कि तुम्हें कोई उनसे उफर आया है इस बात से जाता है और कहता है कि मैं तुमसे कभी भी जेलस फिल नहीं करता है मैं सिर्व अपने ओपीनियन दे रहा था दोनों के बातों को काटते हुए विल्यम गहते हैं कि बहुत ही खुशी की बात है हमें इसे सेलिबरेट करना चाहिए हम सब के हॉलिडेज भी चल रहे हैं तो हमे और एक्च्वल नेम यूज नहीं किया था वो नहीं जाती थी कि उसके फादर की वज़ें से कोई ऑपरिचनेटी मिले वो खुद कुछ करकर दिखाना चाहती थी विल्यम इस बात से बहुत प्राउड हो जाते हैं और फिर इसके लिए चियर करते हैं उन्होंने बुक का ना मना कर दिया था इसवह जैसे उसने न्यूव बुक लिक टाली विल्यम इस बात से बहुत सप्राइस्ट हो जाते हैं क्योंकि उस बोग पर उन्होंने बहुत काम किया था उसे प्रूफ रिड़ भी किया था इस बास के लिए बना करते हैं और बता देना कि डाड को छोड़ दे रस्टी फिर चला जाता है रस्टी अपने मॉम की घर पर जाकर खाना खाता है वहाँ पर सैम की बुक के बारे में बात होती है यहाँ पर एरिका का हजवन यह विल्लियम के बारे में कुछ गलत कह देता है इस बात से रस्टी और उसके बीच में इस जगडे में एरिका रियलाइस करती है कि रस्टी ने नशे की हुए है, इसके बारे में वो रस्टी से पुछती है, रस्टी टेबल से फिर उठ जाता है, बाग में एरिका और रस्टी दोनों बात कहते हैं, उसे पुछती है कि क्या एक्च्वल में सैम की बुक पपलिश हो विल्यम कहता है कि गल्दी मेरी है लास्ट बूक में मैंने बहुत वर्क किया था इसी वज़े से शायद तुम्हें लगा कि ये न्यू बूक में पढ़ूंगा भी नहीं सैम फिर अपनी न्यू बूक विल्यम को पढ़ने के लिए दे देती है कि आपको पता है कि कल उनके हजबन मार्टिन ने पुलीस को कॉल किया था क्योंकि आप उनके घर पर नज़र रखते हो इसके लिए आपको जेल भी हो सकती है आप एक फेमस राइटर हो और आपके लिए सही नहीं होगा इसके बाद हम देखते हैं कि Rusty और Sam घर पर वीड का नशा कर रहे थे Sam उसे बुछती है कि क्या तुम्हे कोई लड़की पसंद आई है Rusty कहता है कि एक लड़की है जिसका नाम में Kate वो मेरे साथ ही पढ़ती है उसके वारे में बहुत बात करता है Sam उसे खहती है कि में तुम्हें एक Advice देना चाहती हो Rusty उसे एड़वाईस देने के लिए मना करता है पर फिर भी Sam उसे बताई देती है वो गहते है कि दो टाइप के लोग होते है एक दिल खोलकर प्यार करने वाले और एक मायूस होकर प्यार करने वाले वो कहती है कि तुम्हें दिल खोल कर प्यार करना चाहिए साम को लगता था कि रस्टी बहुत मायूस है रस्टी को उसकी एर्वाइस उतनी जादा पसंद नहीं आती नेक्स डे रस्टी अपने क्लास में खुद लिखी हुई पोएम प्रेजेंट कर रहा था इसमें उसने एक एंजल के बारे में लिखा था पोएम खतम होने के बाद केट और रस्टी बहार मिलते हैं केट ने रस्टी की लिखे हुए पोएम की बहुत तारीफ की बातों बातों में केट का पोएफरेंट उससे फिर से बुला लेता है रस्टी को अच्छा नहीं लगता कि केट उसे बात कर रही थी और बाहरेंट की वज़े से उसे जाना पड़ा इसके बाद वो चली गए यह थर्जडे को एक दुसरे से मिला करते थे विल्यम घर बर वेटे वेट है रस्टी की जनरल्स पढ़ रहा था रस्टी के देख लेता है और विल्यम पर गुस्सा हो जाता है विल्यम खुद को प्रोटेक करते है कि मैंने सिर्फ एक लाइन पड़ी के लड़की के बारे में सोच से रहते हो तो मैं छोट देना चाहिए अपने काम पर जादा फोकस करना चाहिए इसके बाद हम देखते हैं कि रस्टी और उसका फ्रेंड जॉंसन एक गाड़ी लेकर एक पार्टी में जाता है वहाँ पर लड़ाई करकर केट को अपने साथ ल कॉल कर रही थी पर इसे और इसी नहीं करते हैं गाड़ी लेकर केट और रस्टी वहाँ से निकल जाते हैं केट कहे थी कि मुझे खुटनों पर चोट लगी हुई है मैं नशे में भी हूँ और इस हालत में अपने घर पर नहीं जा सकती है वो आज रात के लिए रस्टी के घ कर रही है जिस तरीके से विल्यम करता है इस बहुत परिशान थी और शायद इसी वज़े से सैम उसे नफरत करने लग गई है एरिका और विल्यम में उनके रिलिजेंशिप के बारे में बातचीत होती है उसे कहती है कि तुम्हें अपने लाइफ में आगे बढ़ जाना चाह पास नहीं जाना चाहिए सैम उसके बातों को इन्वर कर रही थी पर उसे पता चलता है कि लुइस भी नोटीस नहीं किया था लुइस को यह भी पता था कि सैम की बुक अब पप्लिश होने वाली है सैम फिर वहाँ से चली जाती है दुसरे दरफ रस्टी जल्दी पर फलेकर को में हमेशा मुझे तुमआरे बारे में पूछ लेती है इसमें लेती है क्या तु मेरे बारे में लिक रहे थे रस्टी इसके लिए हा कहता है इसके बाद दोनों करीबा जाते है और किस कर लेते है इसके बाद हम उन दोनों को स्कूल में साथ में देखते है अगले सिर्म में हम विल्लियम और ट्रिशा को साथ में बेड़ में देखते है प्रोगे थे कि अब एरिका की शादी हो चुकी है अब तुम्हें भी अपने वारे में सोचना चाहिए वह थे कि मुझे लगता है कि तुम खुद को खुश नहीं देखना चाहते हैं मैं हमेशा पूरी जिंदगी तुम्हें उस लॉन में इंतजार करता नहीं देख सकती इसके कहता है कि क्यों ना तुम मेरे साथ कॉफी के लिए इसके बाद कॉफी पीते हुए अपने फेवरेट बुक्स पर वो दोनों डिसकस कहते हैं लोई अपनी फेवरेट बुक बताता है यह सब डिसकेशन होने के बाद सैम वहां से उठकर चली जाती है दुसरी दरफ के घर पर नेकसिन में एरिका और विल्यम एक जगा पर मिलें एक्च्वल में विल्यम सैम के लिए लैप्टॉप लेनी के लिए आया था वो दोनों मिलकर फिर बात करने लगते हैं विल्यम खुद पर डाउट कर रहा था कहता है कि मैं कभी भी एक अच्छा व्राइटर नहीं था सिर् चल जाता है कि सैम को पता चल जाता है कि लूई की मोँ को ब्रेंटी मर सैम उसके घर पर कॉफी पेते हुए अपनी लीखी हुए पुक्क लूइस को देखी है ७ी आपने फादर को आगे बढ़ते हुए देखकर बहुत खोश होती है आगे हम देखते हैं कि रस्टी की घर पर पहुँचता है इसके बाद नेक सिन में लूइस और समें दोनों डेट पर जाते हैं तुमने प्यार और शादी के बारे में अपने बुक में इस तरीख इसे क्यों लिखा है और एक दुसरे का फेवरेट गाने के बारे में वो बात कर रहे थे Lewis अपना फेवरेट सॉंग प्ले करते है Sam को एक गाना बहुत अच्छा लगया बातो बातो में दोने एक तुसरे के करीब आ जाते है और किस कर लेते है इसके बाद वो साथ में बहुत सारा time spent करते हैं नेक्स हम देखते हैं कि William और Trisha date पर जाने के लिए ready हो रहे थे William के पास party में जाने के लिए colorful कपड़े नहीं थे इसके लिए Trisha उसे help करती है अच्छे से कपड़े बेहन कर वो दोनों date के लिए जाते है अच्छा सा time spent करते हैं वावस आते हैं William Erika को घर की window से देखता है वो देखता है कि Erika उसकी book पड़ रही थी वो फिर अपनी ring निकाल कर window पर रख देता है वो वहाँ से जा रहा था पर फिर से वापस आता है नोटिस करता है कि Erika जो book पड़ रही है यह उसकी ही है यानि कि William ने लिखी हुई book वो रियलाइस करता है कि Erika अभी उससे प्यार करती है जो ring उसने छोड़ दी थी यह फिर चो पहन लेता है अगली सिन में देखते है कि Rusty Kate को लेकर अपनी मदर की घर पर आता है वहाँ सब लोग बहुत एंज़ाइ करते है नेक्सिन में सब लोग एक पार्टी में दिखते है साम की बुक पब्लिश होने का इस सेलिबरेशन था यहाँ पर विल्लम सबसे अपने बेटे Rusty और Kate का इंटर्डिस करवाता है सब यहाँ पर बहुत खुशत है वहाँ पर विल्लम और एरिका मिले एरिका अब भी साम से ठीक से बात नहीं कर पा रही थी विल्लम एरिका को समझा कर साम के पास बेच देता है सम फिर से एरिका से अच्छे से बात नहीं करती इस बात से एरिका के दिल तूट जाता है यहाँ पर Rusty Kate को ढून रहा था पर Kate कहीं पर मिलने रही थी Rusty का बहुत ज़्यादा गुशा हो जाता है तो सब को पता चल जाता है कि Kate ड्रुग्स लेती है वो एक Gus नाम के लड़के जो एक ड्रक डिलर था उसके साथ बाहर गई थी गाड़ी में उसने ड्रक का और रोस कर लिया था उन्हें वैसे ही बेहोश हालत में मिल जाती है इसके बाद उसे हुस्पिटल में लेकर आते है नेकसिन में विल्लम और सैम को घर के पीचे के लॉन में देखते हैं विल्लम सैम को लुईस के बारे में बुच रहा था तभी वहाँ से ट्रीशिया को जहती है विल्लम फे सैम को घर जाकर रस्टी को उठाने के लिए कहता है सेमों ने कहते हैं कि मुझे आपके और त्रीशिया के बारे में पता है वो उनके लिए खुश थी और इसके बाद वो रस्टी के पास चली के बात में रस्टी अपने फ्रेंड जेंसन के साथ वेड के नशे कर रहा था एक सुपर मार्केट में था और तभी वहाँ पर जेक उस सोचना चाहिए रस्टी उनकी बात नहीं मान रहा था तुम दोनों में जगडा हो जाता है विल्लम उससे कहते है कि तुम्हें अप घर में रहना है घर से बाहर मत निकलना उस पर बहुत गुस्ता हो गए थे इसके बाद निकसिन में विल्लम और साम ये दोनों बीच पर कि एरिका का कोई भी फॉल्ड नहीं था मैंने उस पर पहले चीट किया था और इसी वज़े से किसी और के साथ है इसके बाद विल्यम जाकर रस्टी को देखता है तो रस्टी अपना काम बहुत ही अच्छे से कर रहा था अगली दिन सैम को लुईस का कॉल आता है वो लेती है नेक्सें में रस्टी को एक पॉब्लीशर का कॉल आता है साम ने उसकी बुक डारेकली पॉब्लीशर को सेंट कर दी थी जसी हो जैसे अब वो पब्लीश हो रही है रस्टी बास से बहुत खुश था इस गुड़नों उसके बास सब लोग मिलकर कीचन में एंजॉय क रहे थे तब दोर वेर बच्टी दोर पर एरिक आई हुई थी विल्लेम उसे देखकर सप्राइस हो जाता है एरिका विल्लम को उसने जो भी किया था इस सब के लिए माफी मांगती है विल्लम उसे गले लगाकर माफ कर देता है आज एरिका फिर से उनके बास वापस आ गई सब लोग मिलकर एंज्जाइ करते हैं इसी के साथ इस मूवी के इंडिंग हो जाती है अगर आपको एक्सपेंशन अचा लगता है तो प्ली से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूइज लिकर आत रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और लोटरिशन आइकों दने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और इने मों के साथ अब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है